वाहिकुरु जी, कबीर जह जह हों फिरेओ, कौ तक ठाओ ठाओ ठाओ, एक राम सनेही बाहरा, उजर मेरे पाओ वाहिकुरु जी, कबीते तान को पवित्र कार, मान को पवित्र कार, पीरत सनना जहान जासे जान वाहिकुरुजी का खाओ साौ, वाहिकुरु की फते, परमसनमान योगु गुरु सवारी गुरु खाrzा सा संगजी in you, आप सुों संगता उड्डे फगावले हो, कि अपने मनुखा जल्मों सुधान लई वाक वाक देके नाल पगती कर रहे हो कई पगती कीरतन सुनके कर दे हन कई करके कर दे हन कई रब्दे प्यारे नाम चापके पगती कर दे हन कई कथा अधिक सुनके कथा कर के कर दे हन कहीं रबदे प्यादे गर्फां दिविचार करके उत्व ग्यान प्राबद करके आतम उरस पुछ पुछेते हैं जीमिमर्दी पग्षी करिए पाई पुछना ते सारं ने रबद कोलिया कोई राम जपले, पुछला जपले, कोई राम जपले, जो मर्जपलवे ग्यान पढ़के उदे विचार जड़ेहान हिरते जवसा के आत्म रस तक पहुंचना ही असल ग्यान है गुरूप आशादी बख्षिश नाल उते पहुंचे आजा सकता है आपस मुसमता इस करके बड़े पाकबारे हो सद्गुरूप आशादी बख्षिशां पराबस कर रहे ह आओ सारक तावली ता पंद्रवें द्याई दे अखीले बनना में असी पहुंचे हैं आज पाशादी कि रिप्षिश नाल सारक तावली दे इस करन दी समाप्ती हो रही है समाप्ती ता नहीं कह सकते आप शमत सी पोगवर्त दे आपर फिर भी जो सानू खालसा जो पाशाजी दे पोगवर्त दे लोग पड़े जाओंदे ना उता भी कुछ यान मिलदा है इसे तरह जड़े कथा जे गरंथ होंदे हैं और गरंथ होंदे हैं उनच ए दस्या होंदा है वी गरंथ समाप्ती कदो होई इदा महातम की है महातम आदे दशरे हैं इना अखीले सलो मान को पवित्र कर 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 मान को पवित जहान जास जहान है ऐसे तीर्था दे शिनान दा जास दुनिया जान दी है कि इस सरीर नो पुवित्र कर दे हन मानू पुवित्र कर दे हन पर इसे तरह पाणी जाल सरीर नो शुद कर दा है पर गरंथा दा ग्यान इस गरंथा ग्यान प्रियुद पर इत्थे भी जिकर है और स्थे इत्जाल याद कर गयान प्राब्द करके मान भी अरोग होवेगा मान भी शुद होवेगा मान को बेशुद कार जीव को परबुद कार ते ए जड़ा सार्टावली गरंथा ना मान नो चंगी तरह शुद करदा है जड़ा मेला मान ना उनो शुद करदा है जीव को परबुद कार जीवनों प्रबुद ग्यानवान बढ़ा हुदा है तीर्थों के जासका पी गरंथों दोवारा ग्यान है ते गरंथां विज तीर्था जास भी लिखिया हुए है उन्हें ने खुने नी तीर्था जास की है गंगा दा महातम की है तीर्था ना महातम की है उन्हों की पता लगे भी शिनान करना की मिलेगा को ते की कांदा है कि मैं जड़ी बुटीया ना चू के शिनान अंदे द्वाईयां मढदीया गंगा जल खाल साजी द्वाईयां दा भी प्रयोग बांदा है खाल साजी तीर्थों के जस कापी उन्हारे जस दावी गरंथों द्वारा ग्यान है गरंथों द्वारा ग्यान मिलता है इस कारकवी जी कहन दे हर्दयाल जी कहन दे भी सबाजित जड़ा सारतावली गरंथ है ना ए मुक्स्ती दा रस्ता दखाऊंदा है पेदे चित जाड गरंथ जानने बुद्धवान है जैसे उच नीच मीच कांशी बीच लहे मुद्धा ये में कोई उच्छा नेवा बंदा होवे कोई छोटा वड़ा कोई भी होवे ये कांशी बीच मरेगा ते उन मुक्ती मिलेगी मिलेगी तिननों देव बार धिननों सोणा तिननों मान है तिननाल उन्नी होगे ना कुल तिनकाल देवते तिमनुख उन्नी बंदा है तिनकाल केड़े वर्तमान विक्कते पूतकाल ते जड़े खाल साव जी इसे तरह चार जुग हान, साथ जुग तरिता द्वापर ते काल जुग एक उन्नी हान, उन्नी ही इं मन्दे हान, कि जड़ा भी राबदा प्यारा कांशीच मरेगा उन्नों मुफ्ती मिलेगी दोहरा, बेद, शास्तर, जुग काल तरह, सोर नर वादे लोग, ते जड़े दो लोग, पाव, ते देव लोग, मात लोग रहने हान, उन्नी बन दे हान, उन्नी अच परमान है मुगता दवार सेव ओका, उशिव दी नगरी जड़ी कांशी होते, मुख्ती दा कार मिल दा, पाव, मुख्ती मिल दी है, उशिव जी नगरी कांशी जड़ा भी जड़ा कार होवे, जड़ा वासा होवे, जड़ा मर्दा होवे, उन्नों मुख्ती मिल दी है कभी जी नहीं पता कि शुद की लिखिया थे अशुद की लिखिया थे अशुद की लिखिया कभी जी नहीं नहीं पता कि शुद की लिखिया थे अशुद की लिखिया कभी जी नहीं मरता था सुद जी नहीं मेरा लिखिया चंगा जा बुरा है मेरी बुद्धी अशुद्ध है अगाताव अग कहने पापा पापा नाल पर ही होई है बुद्धी पाप पापा ना कर है कभी जी कहने हर्द्याल जी कहने जड़ा विरुद पाप वर्ण अर्थ कोई अक्खर लग मातर कोई अर्थ गल्त मलत होंता तेख लेना पाई याएग स्याने कवी हो, तुसी स्याने हो, मैं काड़ा हां, पाव, तुसी स्याने कवी हो, ऐ संतल जनों स्याने कवी औницу, आप़े şodh जी उन्हों देखो कि नभ नभ उन्दै अकाश की शुन्ने उन्हों शुन्ने मन देने फिर नाग नो नाग हन अठसी दिया हन साथ सूर चंद्रमा एक है इन्हों उल्टा कर लो एक अठ नो तिजीरों की बने संबत विकर्मी समझ बंद गया सावन सावन दा मिन्हां ठारा सो अभ बिकर्मी संबत सी उन्हों इस भी की बने है इस्वी दा निमें 57-70 साथ बंजा मैने सकार लोस की चूँ किन्ह बन गे जी तैयी बन गे आट सो तैयी昨 लिखे गया ठारा सो जी निखिया इस्टो में सी बेले कविस्णोख सी जी ने उस बेले लग। ठारा सो तरतारी नू कंस पूरा किता ऐसी कवी जी ने। उस सो वी साल पहला पाफ जो लिखरे न जी ना है। ओ तो जगनत लेखेया कैसी है ता कहने जी एक मंगल वार सी मंगल थित चटी पक स्यामा पक स्याम सी काड़ा पक उनने कहने क्रिशन पक शोकर पक्ष दो पक चोंदे ना मस्या पूर्ण माशी चढ़ता उतरता पक वधि सुधी ओ क्रिशन पक्ष काड़ा पक सी ते चटी सी खाल सा चटी कानी थित चटी एकम दूज पंचमीर वाँ चटी हम दी ना ओ चटी पक ते मंगल वार सी लहोर दे नेडे चुहनी पूर है ओ ते रम कीता सी जेता सरी लवताम सभाजितना जेडे राम चंदर जी दे बेटे सान लव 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 तो तो बड़े लहोर ते लहोर शेर विच एक गरंत समापत होया सी सभाजित नामा इदा नाम रखिया सभाजित सभा नुजितन वाड़ा दोहरा नौम सवये सोर्थिक त्रे कवित ललतेक ललत छंद एक है दोहे पांच नराज दोहे एक चछंद बवेक दोहे पांच हन दोहरे नराज चंद दोहन एकीच photon बवेक ग्यान वाड़े हन अत्तिक अकालपुरपा शेरी बख्शुच नाल सान्ता मा परशांदी सीसा नाल ते विशेशत ओरते ग्यानी शेल सिंग जी जो जिनना तोसानो बहुत कुछ पिल लिया सब कुछ ओही देन वाले उन्हाद ये बक्षिछ नाल जी में आप संगताने विचा आसरवन कीती है उन्हाद देखकर पड़ाये हुए पाले हुए फिद्यादाते हाद जो कहलो इस सरी में चंगे पासे लगान वड़े हो ही ये बाद नो चंगे पासे जो लगाया उन्हाद ने उन्हान देखक्षिश की ती नित्या खाल साच किते तक किते हुंदे को जीवन विच तो संत महात्मा चंगा मिल जावे ता जीवन सुदर जाओगा है इसकार के पात्सा किर्पकरन ऐसे मापुर्शादी सीस हाड़े सीस ते बनी रवे उनादी असीस साड़े सीस ते बनी रवे उजिते होन चड़ती कलाज पाशा रखना उनानो कि महराज देशां वे देशां वे देशां वे शिक्षी ता परचार कर रहे हन हों कईयां नो जोड रहे हां ते उनादी सीसनाल अज एक रंथ संपूरन होया है और पात्षार रहमेद करन उस्ताद जन बेक्षिशा करी जान कि हर्दे विच निमर्ता पावना नामरास सहजरास आतम यानावे वैर पाव दूर होवे काम करूत लो मुब आदिक विकार दूर होन चड़दी कला रखन पात्षा इंकार तो भी दूर रखन इमारा किरपा करन आप संगत ने सीसना देनिया जी इसे तरह जी में पात्षा किरपा कर देन अगे इस तो अगला गरंत है पाव सामरित ंदे करना जी गजबच के फते के जाओ फिर आप समू संगता तो दास की में मंगदा है गरंती विचार बड़ी डूंगी होन दी है समा संखेब होन दा है मुल कल्टियां भी होई है विचार संखेब भी होई है कई मारी अक्षर इदर-दर हो जादे है जवान लड़ खड़ा जान दी है ते आप संगत ने सीसा देनिया तानु गुरू हरकिशन से पाश्या जमें गुंगे छजुची वरतो पाश्या ने बख्षिश करके अर्थ कराई इसे तना पाश्या जिने जो अर्थ कराई आप जिने स्रवन की ते पुर्ची गुदी की माँ फत्य की जाओ वाई गुरू जी का खालसा वाई गुरू जी की फत्य